Now we are going to discuss expected learning outcomes for creative arts. Uh, कुछ कॉम्पिटेंसीज अब ये हैं कि जिसमें हम ये चाहते हैं कि बच्चों के अंदर जो क्रिएटिविटी है, जो तख्लीकियत अल्लाह करीम ने उनके अंदर डाली है, उसको किस तरह से वो सामने लेके आए। तो children will express themselves through the use of drawing and colours. हम ये कहते हैं कि बच्चे, उनके अंदर एक ख़ास ऐसा शौक़ होता है कि वो कुछ बनाना चाहते हैं, कुछ आड़ी तिरछी जैसी भी हो लकीरें कुछ खींचें, उनके अंदर रंग भरें, और फिर आहिस्ता आहिस्ता जब उनकी मसल ब्रेन कोऑर्डिनेशन बनती है तो वो उसको एक मखसूस शक्ल में भी ला सकते हैं। जैसे पहले वो गोल बना सकते हैं, गोल बनाने के बाद वो दो दायरों की मदद से छोटा सा स्नोमैन बना सकते हैं। तो वो चीज़ों को ऑर्गेनाइज़ करना सीखें और उनमें रंग भरना सीखें, तो एक तख्लीकी जो उनकी इंस्टिंक्ट है, जिबिल्लत है, उसको भी सेटिस्फाई करना इसी इसी का काम है। फिर हम कहते हैं children will work with a variety of low cost and waste material to create craft project of their choice. ये बड़ा मज़े का काम है कि भाई हर बच्चे के पास हर तरह के वसाइल मौजूद नहीं होते, लेकिन घर में इर्द गिर्द ऐसी बहुत सी चीज़ें होती हैं जिनकी मदद से बच्चे बहुत छोटे छोटे अच्छे प्रोजेक्ट बना सकते हैं। जैसे कुछ कागज़ के बचे हुए टुकड़े जिनसे हवाई जहाज़ बनाया जा सकता है, छोटी सी कश्ती बनाई जा सकती है, उसको पानी में तैराया जा सकता है, वो फूलने वाला स्ट्रॉ की मदद से या वो गोल दायरे से फूलने वाला मेंढक बनाया जा सकता है, जंपिंग जो है वो फ्रॉक्स बनाए जा सकते हैं। बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो बिल्कुल वेस्ट मटेरियल है या लो कॉस्ट मटेरियल है, उसकी मदद से बनाया जा सकता है। इससे दो बातें होंगी, एक तो ये कि बच्चे अपनी तख्लीकियत का इजहार कर सकेंगे और खुश होंगे, एक प्लेयर उनके अंदर पैदा होगी, सेंस ऑफ अचीवमेंट पैदा होगी, और दूसरा ये कि उनको इस बात की कदर आएगी कि चीज़ों को कम से कम वेस्ट करना है और जो वेस्ट मटेरियल है उसका इस्तेमाल हम बेहतर तौर पर किस तरह से कर सकते हैं। फिर हमारी नेक्स्ट कॉम्पिटेंसी ये है कि children will experiment with a variety of materials to represent their observations and imagination in the form of models, sculptures. अब ये स्कल्पचर ज़रूरी नहीं कि वो बड़े कोई महारत ज़दा होंगे, बल्कि मट्टी के साथ, डो के साथ, ऐसे बहुत से जैसे पेपर मैश होता है, इस तरह की चीज़ों के साथ वो छोटे छोटे डॉल्स, जैसे मैंने बताया है, फ्रॉग्स हैं, स्नो चिकन है, चिकन बड़ा आसानी से बन जाता है, एक बड़ा बॉल एक छोटा बॉल और फिर चोंच वोंच लगा के आप उसका छोटा से चिक बना सकते हैं। तो इस तरह के वो छोटे छोटे स्कल्पचर या मॉडल बनाएंगे, कोई घर बनाएगा, जो भी उसके जहन में <clears throat> चीज़ें आएंगी, तो ये उनका क्रिएटिव आर्ट जो है उसकी तसल्ली और सेटिस्फेक्शन होगी और वो ज़्यादा से ज़्यादा दिलचस्पी लेंगे अपने काम में, और जो उनके अंदर एक अचीवमेंट की सेंस है वो भी पैदा होगी, अच्छा ये मैंने बनाया है।
फिर हम ये देखते हैं कि children will learn the skills for collage work and printing and use these in a variety of ways to create their own art pieces and patterns, developing their fine motor skills. तो फिर नेक्स्ट जो हम उनकी मदद कर सकते हैं वो कोलाज वर्क में कर सकते हैं कि भाई कुछ तस्वीरों को हमने इकट्ठा कैसे करना है, कुछ मटेरियल्स को हमने एक कैनवस पे कैसे लाना है, और फिर ये कि जैसे उसको जो जो चीज़ें पसंद हैं <clears throat> वो उनको एक पेपर पे कैसे ले आए, फिर उनको एक खूबसूरत सी शक्ल दे ले, कोई आइडिया जो उसके जहन में हो, वो कोई शिप बनाना चाहता है, कोई प्लेन बनाना चाहता है, समंदर बनाना चाहता है, समंदर के गिर्द दो पौधे उगाना चाहता है, तो ऐसी सूरत में वो मुख्तलिफ मटेरियल्स को इकट्ठा करके अपने क्रिएटिव आर्ट को जो है वो बेहतर कर सकता है। फिर हम देखते हैं कि children will observe, practice and explore various techniques of folding, cutting, tearing, weaving paper to make objects and patterns. तो हम उनको ये सारी महारतें इस दौरान सिखाते हैं, ठीक से काट काटेंगे कैसे, चिपकाएंगे कैसे, उनको अरेंज कैसे करेंगे, तस्वीर कैसे बनाएंगे। Children will listen to, identify and appreciate a variety of sound patterns, uh, rhythms and rhymes as a form of expression. अच्छा, क्रिएटिव आर्ट सिर्फ ये नहीं है कि हाथों से चीज़ें कैसे बनाई जाती हैं, बल्कि क्रिएटिव आर्ट ये भी है कि आप उनसे मुख्तलिफ तरह के रोल प्ले करवाएं, ठीक है, यानी आप उनको कुछ कैरेक्टर्स के बारे में बताएं जो उनके बिल्कुल करीब हैं, जैसे मामा का कैरेक्टर है, बाबा का कैरेक्टर है, और गली के अंदर जैसे पोस्टमैन का कैरेक्टर है, वो जो कैरेक्टर है वो बच्चे उनके अंदर आएँ और फिर वो जब उनके किरदार से जो जो चीज़ें सीखते हैं वो उसको अपना के दिखाएं। वैसा कुछ डायलॉग बोलेंगे और जैसे वो कहेंगे का कोई उनके घर में जो कोई हेल्पर है वो किस तरह से काम को मैनेज करता है या करती है, तो वो वो करके दिखाएंगे। फिर उसमें वो बड़ा मज़ा लेते हैं क्योंकि वो एक नए कैरेक्टर का हिस्सा बन जाते हैं। फिर हमारी कंपिटेंसी है children will participate with increasing confidence in a variety of dramatic play activities to express themselves. तो यहाँ क्या है कि वो वो किरदार बनते हैं, फिर अपने आप को एक्सप्रेस करते हैं और इस सूरत में वो उनको उनके बारे में बहुत सी चीज़ें सीखते हैं, यानी जिस किरदार को अपनाते हैं उस किरदार के बारे में बहुत सी चीज़ें सीखते हैं क्योंकि उन्होंने उसको बड़ा कीनली ऑब्जर्व किया हुआ होता है। तो ये भी क्रिएटिव आर्ट का एक बहुत बड़ा हिस्सा है।